आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, PHYSICS और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सॉल्यूशन पाओ। Download now.
Hello friends, हमारे पास एक क्वेश्चन दिया गया है। इसमें बोला गया है कि इमेज जो फॉर्म कर रहा है कनकेव मिरर वो ऑब्जर्व किया जाता है रियल होनी चाहिए, इन्वर्टेड होनी चाहिए और लार्जर देन ऑब्जेक्ट होनी चाहिए। तो where is the object placed, पूछा जा रहा है ऑब्जेक्ट प्लेस्ड कहाँ किया गया है। ठीक है, तो देखिए सपोज करो हमारे पास एक कनकेव मिरर हम ड्रॉ करते हैं। ठीक है, कुछ इस तरीके से कनकेव मिरर होगा जिसकी जो कन्वेक्स सरफेस होगी वो पॉलिश्ड होती है। ठीक है, तो ये सरफेस पॉलिश्ड हो गया और ये हो गया रिफ्लेक्टिंग सरफेस। ठीक है, और इसका जो प्रिंसिपल एक्सिस होगा कुछ इस तरीके से होता है और ये वाली पॉइंट क्या कहलाती है, पोल। ठीक है, एक फोकस पॉइंट होता है जहाँ पे पैरेलल लाइट रे जो इनफाइनाइट से आ रही है वो यहाँ पे कन्वर्ज होती है, और एक होता है सेंटर ऑफ कर्वेचर जो इस स्फेरिकल मिरर का एक सेंटर होगा। ठीक है, यहाँ पे पोजीशन ऑफ इमेज पूछा गया। सबसे पहला चीज़ देखिए रियल इमेज है। ठीक है, पहली कंडीशन, तो रियल इमेज मतलब जो इमेज बनना चाहिए वो in front of the mirror बनना चाहिए, मतलब इधर कहीं बनना चाहिए। Back side of the mirror बनेगा तो इन, क्या इमेजनरी इमेज बनेगा। इमेजनरी इसलिए बनेगा क्योंकि लाइट रेज तो इसको क्रॉस नहीं कर सकती, तो रियली तो इंटरसेक्ट करेगी नहीं बिहाइंड द मिरर। ठीक है, तो यहीं पे बनने वाला है, इन्वर्टेड बनना चाहिए। इन्वर्टेड बनना चाहिए मतलब सपोज करो आप अगर ऑब्जेक्ट इनफाइनाइट पे रखते तो आपको पता है कि जो हमारे पास ये इसकी इमेज बनेगी वो फोकस पॉइंट पे बनती है। ठीक है, पैरेलल मिरर जो आती, पैरेलल लाइट रेज आती है वो कहाँ पे कन्वर्ज होती है, फोकस पॉइंट पे, इस तरीके से। तो यहाँ पे इमेज बनती है। ठीक है, और पॉइंट साइज की बनती है। सिमिलरली आप थोड़ा सा और आगे आते हो तो यहाँ पे जब आप, आप ऑब्जेक्ट को रखते हो, प्लेस्ड करते हो इस पोजीशन पे, ठीक है, तो इस पोजीशन पे जो इमेज बनेगी वो कैसे बनेगी आपके पास, तो यहाँ पे देखिए ये इनफाइनाइट वाला तो होगा नहीं, क्योंकि इनफाइनाइट वाले में कैसा बनता है, हमारे पास पॉइंट साइज इमेज बनता है। ठीक है, और यहाँ पे बोला लार्जर साइज बनना चाहिए, तो अगर आप ऑब्जेक्ट को सेंटर ऑफ कर्वेचर और इनफाइनाइट के बीच में कहीं प्लेस करते हो तो जो लाइट रेज आएगी वो किस तरीके से आएगी, ऐसे आएगी। ठीक है, और यहाँ से इस तरीके से रिफ्लेक्ट होके जाएगी और एक पॉइंट हम फोकस से पास करते हैं जो यहाँ से पैरेलल आती है। तो यहाँ पे आप देखोगे जो इमेज बन रहा है इन्वर्टेड तो बन रहा है, लेकिन क्या हो रहा है, इससे छोटा बनेगा। अगर मान लो ये ए बी आपके पास ऑब्जेक्ट है और ये ए डैश बी डैश आपके पास इमेज है, तो आपको क्या दिखेगा कि ऑब्जेक्ट और इमेज क्या हो रहा है, मतलब ऑब्जेक्ट की साइज इमेज से बड़ी है। ठीक है, लेकिन यहाँ पे हमसे बोला रहा, बोला जा रहा है लार्जर। सिमिलरली आप जब सी पे आओगे तो सी पे देखोगे कि इक्वल साइज का इमेज बन रहा है। ठीक है, तो हमारे पास जो कंडीशन दिया गया है कि इससे बड़ा बनना चाहिए, तो हम एक कंडीशन लेते हैं सी और एफ के बीच में। तो देखिए ये हो गया इसका पॉलिश्ड सरफेस। ठीक है, this is the principal axis, अब ये वाली पॉइंट इसकी पोल हो गई, ये हो गई फोकस, ये हो गई सेंटर ऑफ कर्वेचर। हम क्या बोले, फोकस और सेंटर ऑफ कर्वेचर के बीच में कोई ऑब्जेक्ट को रख के देखते हैं यहाँ पे, ठीक है। ये ऑब्जेक्ट हो गया, ऐसे लाइट रेज आएगी जो पैरेलल आती है वो कहाँ पे कन्वर्ज होती है, फोकस पे, इस तरीके से जाएगी। और एक लाइट रे हम क्या करते हैं, फोकस से क्रॉस करवाते हैं और इसका जो आफ्टर रिफ्लेक्शन कहीं यहाँ पे बनने वाला है और ये हमारे पास क्या बनेगा, ऑब्जेक्ट बन जाएगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि जो ये ऑब्जेक्ट है और ये हमारे पास क्या बन जाएगा, इमेज, ठीक है। दिस इज ए बी और ये हो जाएगा ए डैश बी डैश। आप यहाँ से देख सकते हो कि जो इमेज की साइज है वो ग्रेटर है ऑब्जेक्ट से और हमारा लाइट रेज जो है वो डायरेक्ट रियली में इंटरसेक्ट भी कर रहा है, ठीक है। तो और लार्जर भी बन रहा है। तो हमारे पास तीनों कंडीशन और इन्वर्टेड भी बन रहा है। इन्वर्टेड दैट मीन्स अगर ऑब्जेक्ट की साइज अपवर्ड है तो इमेज की साइड क्या है, डाउनवर्ड है। तो हम यहाँ से कह सकते हैं कि जो हमारा इसका आंसर होना चाहिए कहाँ पे प्लेस होना चाहिए, between centre of curvature, centre of curvature and focus, ठीक है। जब ये कंडीशन होता होगा तभी हमारे पास जो ये कंडीशंस दी गई है उसके अकॉर्डिंग इमेज बनेगा। तो आई होप आपको ये चीज़ें समझ में आ गई होगी। Thank you.
Class 6 से 12 से लेके NEET, I I T, JEE, mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।